नॉर्मल डिलीवरी का दर्द वेल nightmare है ना स्पेशली उन लोगों को जिनको आ, कभी ये एक्सपीरियंस ही नहीं हुआ कि नॉर्मल डिलीवरी कैसे होती है। डर के मारे हालत ख़राब है, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी का दर्द लोग कहते हैं या तो बहुत ज़बरदस्त मेंस्ट्रुअल क्रैम्प की तरह होता है, या फिर एक हड्डी टूट गई वैसा पेन होता है, या फिर किसी ने कुछ काट दिया या जला दिया ऐसा पेन होता है, या फिर कुछ लोग कहते हैं ऐसा लगता है कमर टूट गई, बैक एक इतना ज़बरदस्त होता है। तो अब अलग अलग लोग अलग अलग एक्सपीरियंस बताते हैं, अलग अलग किताबों में अलग अलग चीज़ें लिखी है। कहते हैं कि सबसे ज़्यादा पेनफुल अगर कोई चीज़ है वो है जलना, और उसके बाद आता है डिलीवरी का पेन। वेल, आज की वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप डिलीवरी पेन को कैसे सहें। पहली बात तो कौन सा पार्ट होता है, कौन सा वो टाइम होता है डिलीवरी के समय से जब सबसे ज़्यादा पेन होता है, और उस समय आपको क्या करना चाहिए। नॉर्मल डिलीवरी में ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा पेनफुल वो टाइम होता है जब बच्चा निकल रहा होता है। हम लोग डॉक्टर्स डिलीवरी को, पूरे लेबर को तीन स्टेज में डिवाइड करते हैं। पहला स्टेज वो होता है जब आपको दर्द शुरू होते हैं, अच्छे खासे दर्द आने शुरू होते हैं, हर पाँच पाँच दस दस मिनट से आप हॉस्पिटल में एडमिट होती हैं, तब तक जब तक बच्चेदानी का मुंह पूरा नहीं खुल जाता, डॉक्टर बोलते हैं ओके अब आपका रास्ता पूरा खुल गया है, वो फर्स्ट स्टेज होता है। सेकेंड स्टेज वो होती है जिसमें आपको डॉक्टर बोलते हैं कि अब रास्ता खुल चुका है, अब आपको पुश करना है, अब सब कुछ आपके ऊपर है, अगर आप पुश करोगे तभी बच्चा निकलेगा। डॉक्टर ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्सेप्स या वेंटूज लगा के बच्चे को खींच सकते हैं। वो होता है सेकंड स्टेज सबसे ज़्यादा पेनफुल, क्योंकि इतना बड़ा बच्चा, उसका सिर जब वो विजाइना से बाहर आता है तो आपको पॉटी भी लगती है, आपको सीवियर बैकएक होता है, उसके बच्चे की जो नाक होती है वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं प्रोब करते हुए, पोक करते हुए बाहर निकलती है, तो वो बहुत पेनफुल होता है। थर्ड स्टेज होती है बच्चे के निकलने के बाद जब तक आंवल नहीं निकल जाती, उसको हम थर्ड स्टेज बोलते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो पेनफुल टाइम होता है लेबर का वो होता है सेकंड स्टेज, ओके, स्पेशली जब वो बच्चा बिल्कुल नीचे पेल्विक फ्लोर पे आ चुका है, हमको दिख रहा है, डॉक्टर इज हैप्पी बिकॉज बच्चा दिख रहा है हमको आता हुआ, लेकिन पेशेंट हैप्पी नहीं है, उसको बहुत ज़बरदस्त पेन होता है। अब अगर cesarean और डिलीवरी को कंपेयर करें तो cesarean में ऑब्वियसली दर्द नहीं होता, क्योंकि आपको बेहोश करके हम बच्चे को निकाल देते हैं, बेहोश के आप सुन कर देते हैं आपका ये वाला हिस्सा। लेकिन उसके बाद जो आपको पेन होते हैं डिलीवरी के बाद, जब वो तीन चार घंटे के बाद आपका एनेस्थीसिया का असर खत्म होता है तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त पेन होता है, क्योंकि पूरा चीरा लगा हुआ होता है, बट वो पेन सिर्फ चौबीस घंटे रहता है, उसके बाद वो दर्द कम हो जाता है। तो देखा जाए तो लेबर पेन अगर आप देखें तो बहुत पेनफुल होता है, बट वो मुश्किल से आधे घंटे बहुत पेनफुल होता है। और जो डिलीवरी का cesarean वाला पेन है वो 24 घंटे के बाद थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि तीन चार घंटे बाद जब एकदम से एनेस्थीसिया का असर खत्म होता है तब पेशेंट को तेज दर्द शुरू होता है। लेकिन जब मैं नेक्स्ट डे पेशेंट से मिलने आती हूँ तो वो आराम से बैठ के चाय पी रही होती है, तो सिर्फ चौबीस घंटे का दर्द होता है। सेकेंड स्टेज में जब बच्चा बाहर आ रहा है तो उस समय आपको ऐसा लगेगा कि आपको पॉटी आ रही है, और बहुत से पेशेंट्स अपना बावल क्लियर भी करते हैं ड्यूरिंग डिलीवरी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डिलीवरी के समय ही होती है, पाइल्स भी बन जाते हैं और कई बार अगर कॉन्स्टिपेशन होता है या बावल क्लियर नहीं होती है तो बच्चे के साथ साथ क्योंकि पूरा प्रेशर रेक्टम पे रहता है, सिवियर बैक एक होता है। कई बार हम पेशेंट को टेंस मशीन यानी कि ट्रांस क्यूटेनियस जो इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिमुलेशन मशीन होती है वो लगाते हैं, उससे पेशेंट को फ़र्क पड़ता है। एपिड्यूरल एलर्जीजिया, इस पर मेरी रील्स आ चुकी है Instagram पे, काफ़ी वीडियोज़ यूट्यूब पे आ चुके हैं, बहुत सारे पेशेंट्स अब कन्विंस भी हो रहे हैं कि एपिड्यूरल एनाल्जेसिया बहुत अच्छी चीज़ है। इस नाइटमेयर से बचने के लिए और अपनी डिलीवरी को एक सुखद जर्नी बनाने के लिए आप एपिड्यूरल में जरूर जाएं। अपने डॉक्टर से रिक्वेस्ट करें कि आपको पेनलेस नॉर्मल डिलीवरी कराएं। अभी कैसे होती है वापस से बता दूं, एक पतली सी पाइप होती है जो कि पीछे आपकी पीठ में एक नीडल के थ्रू फिट हो जाती है। नीडल को तो हम निकाल देते हैं, शुरू में नीडल डालते हैं क्योंकि उस पाइप को अंदर डालना होता है। पाइप लगने के बाद आपको कुछ महसूस नहीं होगा, उस पाइप में हम दवाई डालते रहते हैं। आपका ये वाला हिस्सा इतना सुन होता है कि सिर्फ आपको पेन नहीं फील होता। ज़्यादा सुन नहीं करते हैं क्योंकि आपको चलना भी है, आपको फील भी करना है, आपको टॉयलेट भी जाना है, तो इतना सुन नहीं करते कि आप चल ही नहीं पा रहे हो। बट हाँ, पेन खत्म हो जाता है, आपको टाइटनेस फील होती है, डॉक्टर आपको बोलते हैं आपको पेन आ रहा है बट आपको फील नहीं होता। अब इससे अच्छा और क्या चाहिए? नॉर्मल डिलीवरी भी हो रही है, डॉक्टर आपको बता रहे पेन आ रहा है, आपको पेन आ नहीं रहा है, तो इससे अच्छा और क्या चाहिए? तो it is a very good thing to get rid of these pains. तो ये जो साठ से नब्बे सेकंड, एक से डेढ़ मिनट जब बच्चा बाहर आ रहा होता है, बिल्कुल पेल्विक फ्लोर से बाहर आ रहा होता है, तब उस समय ट्रिमेंडस पेन होता है। और उसके बाद जैसे ही बच्चा निकलता है आपके सारे हार्मोन्स रिलीज होते हैं। आंवल निकलती है तो एक बार और जोर से कॉन्ट्रैक्शन होता है, बहुत तेज दर्द होता है क्योंकि आंवल निकलती है तो आपके बच्चेदानी सिकुड़ती है और उसके बाद आप पेन से बिल्कुल ठीक हो जाते हो, पेन से रहित हो जाते हो। लेकिन अगर आपको नीचे टांके लगे हैं उस समय तो सुन हो जाता है, पता नहीं चलता, वो दो तीन घंटे बाद दर्द होने शुरू हो जाते हैं। अगर कंपेयर करें तो नॉर्मल डिलीवरी के जो टांके हैं cesarean के टांकों से ज़्यादा दुखते हैं, क्योंकि जो नीचे नॉर्मल डिलीवरी के टांके वो विजाइना पे लगे हैं और वहाँ पर उठना बैठना टॉयलेट जाना बहुत दिक्कत होता है। बहुत ही सेंसिटिव एरिया है, बहुत ज़्यादा नर्व एंडिंग्स होती हैं, तो जरा सा भी टच होने से पेन होता है। पेट वाला हिस्सा इतना पेन नहीं होता। ये मैं पहले भी एक वीडियो में बता चुकी हूँ, मिथ्स अबाउट cesarean सेक्शन, उसको जरूर देखिएगा। अब आप अपने आप को डिलीवरी के लिए कैसे तैयार करेंगी? आपको याद है मैं कई बार बता चुकी हूँ Garbh sanskar. Garbh sanskar हम लोग सैटरडे और संडे को कराते हैं। हर महीने दो या तीन क्लासेस होती हैं, कभी एक होती हैं कभी दो होती हैं, डिपेंडिंग अपॉन कौन सा वीकेंड कौन फ्री है। सैटरडे और संडे को टोटल मिला के हम तीन घंटे पढ़ाते हैं आपको। इसमें आपको योगा प्रैक्टिसेस कराते हैं। कितनी पेशेंट्स हैं जिन्होंने ये योगा प्रैक्टिसेस करके आराम से नॉर्मल डिलीवरी करी है, मतलब पता ही नहीं चला, इतनी स्मूथली डायलिटेशन हुआ है, क्योंकि हम उनको पोजीशंस बताते हैं। लेबर में डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस होती हैं। पेशेंट को सिर्फ सीधा ही नहीं लिटाते, पेशेंट को कई बार हम उल्टा भी लिटाते हैं, पेशेंट को कई बार हम उकड़ू भी बिठाते हैं, जैसे कि टॉयलेट में बैठते हैं, इंडियन टॉयलेट में, ठीक है, स्क्वाटिंग पोजीशन में। ये सारी पोजीशंस हम आपको Garbh sanskar में बताते हैं। जब आपको पेन आते हैं, आप उस समय पेन के समय दो मिनट के लिए रुक जाइए। अगर आपको डॉक्टर ने बोला है कि आप आ, को पेन आ रहे हैं तो भी आप चलिए, तो आप लेबर रूम में अगर चल रही हैं और पेन आ गया तो उस समय आप कोई चीज़ होल्ड करके खड़े हो जाइए। पेन चला जाने के बाद आप धीरे धीरे ऐसे नीचे झुकिए, आप धीरे धीरे अपनी एक्सरसाइज करिए, जैसे स्क्वाटिंग करते हैं वैसे करिए, एक तरह से हाफ स्क्वाट करिए, तो उससे आपका क्या होगा कि आपकी जो बैक मसल्स हैं उसमें जो टेंशन क्रिएट हो रहा है वो कम हो जाएगा और बच्चा आराम से नीचे आएगा और आपके बच्चेदानी के मुँह को खुलने में मतलब ईजी हो जाएगा। आप इस तरह से एक्सरसाइज करेंगे तो जल्दी खुलेगा। साथ ही में इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ मैं कई बार बोल चुकी हूँ। मैंने आजकल देखा है लड़कियाँ obviously age of marriage educated लोगों में बढ़ रही है, बट जो रूरल पॉपुलेशन है उनमें अभी भी वही एज है, 18, 19, 20 साल की लड़कियां शादी करके आती हैं। दर्द सहन करने की शक्ति आजकल बिल्कुल भी नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने देखी है कि जो बड़े बूढ़े हैं, स्पेशली माँ हैं या फिर फादर हैं, वो अपना टाइम शायद भूल जाते हैं, वो गलत सलाह देते हैं कि नहीं मेरी बेटी को कुछ हो जाएगा, मेरी बेटी को फटाफट आप cesarean करके बच्चे को बाहर निकालो, मैं इसको ऐसे रोता नहीं देख सकती, रोता नहीं देख सकता। तो ये थोड़ा सा इमोशनल सपोर्ट कहीं ना कहीं लैक हो रहा है, क्योंकि आप खुद इतने इमोशनल हो जाते हैं, आप भूल जाते हो कि वो बच्ची दर्द में है तो दर्द तो उसको सहना ही है, तो आप डॉक्टर और नर्स पे प्रेशर डाल के ऑपरेशन करवा लेते हो, विच इज़ नॉट गुड. ठीक, इमोशनल सपोर्ट, प्रॉपर सपोर्ट बहुत ज़रूरी है कि बेटा हो जाएगा, बैक एक पे आप बैक का मसाज करिए, उसको समझाइए। जब तक डॉक्टर नहीं बोलता कि खतरा है या रास्ता नहीं खुल रहा, तब तक आप cesarean के लिए कोशिश करें कि ऑप्ट ना करें। जैसे कि मैंने बताया कि डिलीवरी के समय भी अगर आप चलती रहेंगी तो बहुत फ़ायदा होगा। मैं भी अपने पेशेंट को बोलती हूँ कि आप लेटे मत रहो। कई बार ऐसा होता है कि जब फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज में जाते हैं, जब बच्चेदानी का मुंह ऑलमोस्ट पूरा खुल चुका है, उस समय एक छोटा सा फेज आता है जिसमें कि डायलिटेशन थोड़ा कम हो जाता है, दर्द तेज आ रहे होते हैं बट प्रोग्रेस इतनी तेज नहीं होती, और वो सब में होता है। अगर हम अपने ग्राफ्स हम जो प्लॉट करते हैं एज अ डॉक्टर, उसको हम बोलते हैं डीसेलरेशन फेज। उस समय आपका जो बच्चा है थोड़ी देर के लिए रुकता है। क्यों रुकता है, ये फिजियोलॉजी है। उस समय अगर आप चल रही हैं, वॉक कर रही हैं, तो आपके जो पोजीशंस हैं बच्चे की, जो उसको अंदर टर्न होना है, चेंज होना है, उसको बाहर निकलने की तैयारी, वो जल्दी होगा। आपकी जो मसल्स वो जल्दी रिलैक्स करेंगी, टाइट नहीं होंगी, तो बच्चा आराम से नीचे आएगा। साथ में जैसे मैंने आपको बताया, नीलिंग करिए, स्क्वाटिंग करिए, ये सारी जो एक्सरसाइजेज हैं ये आपको हेल्प करेंगी ड्यूरिंग डिलीवरी। अब पुश करते समय आपको क्या करना है, जब भी आपको दर्द आएगा आपको पुश करना है, बिना दर्द के पुश नहीं करना है। बहुत बार ऐसा होता है कि आपको नीचे प्रेशर फीलिंग होती है क्योंकि बच्चे का हेड नीचे आया हुआ है, आपको ऐसा लगता है पॉटी आ रही है, आप बार बार पुश करती हैं, बट जब तक आपको डॉक्टर ना बोले पुश करने को तब तक नहीं करना है, क्योंकि बच्चा तभी बाहर आएगा जब आपको कॉन्ट्रैक्शन आएगा। पेट में जब दर्द आएगा और डॉक्टर को फील हो रहा है उस समय पुश करेंगे तो जल्दी बच्चा बाहर आएगा, क्योंकि सारे प्रेशर एक साथ लगेंगे। डेफिनेटली कॉन्ट्रैक्शंस के बीच में पुश करेंगे कोई फायदा नहीं है। पुश करने का तरीका, या तो आप अपनी थाइस को अच्छे से पकड़ लें पीछे से, जिससे कि आपका जो होल है, जो वेजाइनल होल है वो बड़ा हो जाए, आपका जो पेल्विस है वो ऐसे खुल जाए और बच्चे को आने का रास्ता मिल जाए। कुछ लेबर टेबल्स पे डंडे होते हैं पकड़ने के लिए, जिससे कि आप अपना प्रेशर सारा वहाँ लगा सकें।
बाई जी खड़ी है आपके बगल में या कोई दाई माँ खड़ी है या सिस्टर खड़ी है, आप उनका हाथ पकड़ के स्क्वीज़ कर सकती हैं और अपनी चेस्ट को आप ऐसे ऐसे चिन को अपने चेस्ट पे दबा के रखें। उससे क्या होगा कि आपका पूरा प्रेशर नीचे बॉटम पे लगेगा। कई बार डॉक्टर आपको बताते हैं आप गलत प्रेशर लगा रही हैं, आप पेट पे प्रेशर लगा रही हैं, पेट बाहर आ रहा है, या फिर आप मुंह से चिल्ला रही हैं, मुंह पे प्रेशर लगा रही हैं। आपको सिर्फ नीचे प्रेशर लगाना है, जैसे कि आपको पॉटी आ रही हो और पॉटी फंसी हुई हो, इस तरह से आपको जोर लगाना होता है। एक चीज़ जो मैंने देखी है, लेबर रूम में अगर आप म्यूजिक लगाते हैं तो उससे बहुत फर्क पड़ता है। मैं अपने लेबर रूम में पेशेंट की चॉइस का म्यूजिक लगाती हूँ। कई बार पेशेंट्स मेरे को रिक्वेस्ट करते हैं, मैडम मैं अपना म्यूजिक ले आऊँ, बिल्कुल आपको अलाउड है। बहुत से पेशेंट्स मेरे पास रिक्वेस्ट करते हैं कि मेरे हस्बैंड अंदर आना चाहते हैं, उनको भी हम अलाउ करते हैं। हम आपका जो पेट वाला हिस्सा है वहाँ तक कवर करके उनको पीछे बिठा देते हैं, जिससे वो डिलीवरी के समय आपको एक इमोशनल सपोर्ट देते रहें, आपको भी लगे कि आप घर जैसे एटमॉस्फेयर में हैं, गाने सुन रही हैं, हस्बैंड से बात कर रही हैं। तो अगर आप ये सब कुछ चाहती हैं तो आपको अपने डॉक्टर से डिस्कस करना है। इससे आपको थोड़ा सा स्ट्रेस लेवल कम होगा, आपको थोड़ा सा टेंशन कम होगा और एक हवा नहीं बनेगा, एक नाइटमेयर नहीं बनेगा डिलीवरी। तो आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा कि हम Garbh sanskar यानी कि योगा प्रैक्टिसेस से अपने मेडिटेशन करके और कुछ एक्सरसाइजेस करके अपने आप को रिलैक्स रख सकते हैं, अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं डिलीवरी के लिए। साथ में म्यूजिक, साथ में कोई चाहने वाला, जो भी आपकी मम्मी हो चाहे आपके हस्बैंड हो, उनको आप साथ में रख सकते हैं। कुछ आप रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस करिए ड्यूरिंग लेबर पेन्स, आप खुद खड़े होके करिए। लेटे लेटे, कितनी लेडीज जो लेटे लेटे ऐसे घायल हो जाती है, कुछ करती नहीं है। मैं उनको बोलती हूँ आप ये ऐसे क्यों लेटे हो, आप सो रहे हो, बच्चा कैसे निकलेगा? बोलती मैं तो घायल हो गई, मुझसे कुछ नहीं होगा। That is because they are not prepared. उनको पता ही नहीं डिलीवरी में इतना पेन होता है। फिर अल्टीमेटली छः घंटे बाद या पाँच घंटे बाद इतनी घायल हो जाती है कि ना पानी पिएंगी ना कुछ खाएंगी, डिहाइड्रेट हो जाएंगी। हम कब तक फ्लूइड देंगे? तो हम बीच बीच में पानी पिलाते हैं, ग्लूकोज का पानी पिलाते हैं और पेशेंट को एनकरेज करते हैं कि आप पीते रहो, चाय पीते रहो, बिस्किट खाते रहो, कुछ ना कुछ लेते रहो। तो अगर आप रिलैक्स होके बिल्कुल ये सोच के निकालेंगे बच्चे को कि मेरे को बच्चे को निकालना, अब इसका टाइम हो गया बाहर आने का, तो फिर आप बिल्कुल भी नहीं डरेंगे। नहीं तो आप डर के लेट जाएंगे, फिर अल्टीमेटली आपका cesarean ही होगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो, प्रैक्टिकल टिप्स आपको अच्छी लगी हो, तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मेरे को फॉलो करिए Instagram पे Sonal.parihar.33, इसमें इन्फॉर्मेटिव रील्स आती हैं। आ, साथ ही फेसबुक पे पेज है Ask Your Gynaecologist, इस पे हम काफ़ी बार लाइव जाते हैं और आपके क्वेश्चंस का आंसर देते हैं, मेंबरशिप भी देते हैं। मेरी वेबसाइट बनी है W W W dot doctor Sonal Parihar dot com, इस पर आप जाके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। नहीं तो सिंपली आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए 9358545556 और डायरेक्ट मेरे से वीडियो कॉल के थ्रू कंसल्ट करिए। बहुत जल्दी हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ।